हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा बारह भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स में हमारा ये चैप्टर तीन है विद्युत विभव, और इस चैप्टर के जितने भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन क्वेश्चंस के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, जो क्वेश्चन आपके 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस चैप्टर में आपके जितने भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हैं, उन क्वेश्चंस के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और इससे पहले दो चैप्टर में ऑलरेडी आपको करवा चुका हूं, उन चैप्टर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप उन दो चैप्टर्स को भी अच्छे से कवर कर सकते हैं, अच्छे से पढ़ सकते हैं। यदि आपको 95 प्लस करना है तो आपको इन क्वेश्चंस की अच्छे से तैयार करने होंगे। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम, जिसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है हमें, स्थिर विद्युत विभव को परिभाषित कीजिए। यानी जो स्थिर विद्युत विभव है उसकी आपको क्या लिखनी है, परिभाषा लिखनी है। स्थिर विद्युत विभव, तो ये आपको हेडिंग में लिखना है स्थिर विद्युत विभव। उसके बाद में इसकी परिभाषा लिखनी है। तो विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर विभव एक परीक्षण आवेश क्यू नोट को अनंत से उस बिंदु तक लाने में किए गए कार्य और परीक्षण आवेश की मात्रा की निष्पत्ति के बराबर होता है। कि जो विद्युत क्षेत्र होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, उसके किसी बिंदु पर विभव एक परीक्षण आवेश क्यू नोट को अनंत से उस बिंदु तक लाने में किए गए कार्य और परीक्षण आवेश की मात्रा उसकी निष्पत्ति उसकी निष्पत्ति के बराबर मानी जाती है। तो ये आपका क्या कहलाता है, स्थिर विद्युत विभव कहलाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समविभव पृष्ठ को परिभाषित कीजिए। यानी जो समविभव पृष्ठ है, इस नाम से ही इसकी परिभाषा में बनानी है। सम का मतलब क्या होता है, समान। तो समविभव पृष्ठ है उसकी परिभाषा लिखनी है। और इस क्वेश्चन की हम बात करें तो ये क्वेश्चन आपके दो बार एग्जाम में आ चुका है। एक बार 2019 बोर्ड परीक्षा में आया था और एक बार 2013 की परीक्षा में आया था। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार भी इसके 50% चांस है इस क्वेश्चन के आने की, तो इसकी परिभाषा पूछ सकता है। यानी समविभव पृष्ठ क्या कहलाएगा, ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव क्या होता है, समान होता है। ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान समान होता है, समविभव पृष्ठ कहलाता है। और समविभव पृष्ठ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर का मान क्या होता है, शून्य होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान होता है और समविभव पृष्ठ कहलाता है। और समविभव पृष्ठ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर होता है, वी होता है, उसका मान क्या होता है आपके, जीरो होता है, शून्य होता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के आवेशित गोलीय कोश की सतह पर 10 वोल्ट विभव है, इसके केंद्र से 5 सेंटीमीटर दूर विभव का मान लिखिए। यानी 10 सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई आवेशित गोलीय कोश है और उसकी जो सतह है उस पर 10 वोल्ट विभव लिख रखा है और इसके केंद्र से 5 सेंटीमीटर दूर विभव का मान कितना होगा। तो आवेशित गोलीय कोश के भीतर विद्युत विभव V बराबर के क्यू अपॉन आर, गोलीय कोश की सतह पर विद्युत विभव बराबर कितना होगा, 10 वोल्ट होगा। इसका आंसर कितना आएगा आपके 10 वोल्ट। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम डिस्कस करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, विद्युत विभव की परिभाषा लिखिए। जो फर्स्ट क्वेश्चन हमने पढ़ा था स्थिर विद्युत विभव, और ये आपका क्या है, ओनली विद्युत विभव है। तो विद्युत विभव किसे कहते हैं, तो विद्युत विभव की परिभाषा के बारे में हम जानेंगे। विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर एकांक धन आवेश को क्षेत्र की दिशा के विपरीत अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु पर विद्युत विभव कहलाता है। यानी विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर एकांक धन आवेश को क्षेत्र की दिशा के विपरीत अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु पर विद्युत विभव कहलाता है। ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आ सकता है और इस क्वेश्चन के आपके 95% चांस है। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार करना है, यानी जो विद्युत विभव होता है उसकी परिभाषा। तो इसकी परिभाषा मैंने आपको बता दी है, जिस तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है, लिखा है, उसी तरीके से आपको बोर्ड परीक्षा में लिख कर आना है ताकि आपको अच्छे से अच्छे नंबर आप पा सके। तो विद्युत विभव, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर एकांक धन आवेश को क्षेत्र की दिशा के विपरीत अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु पर विद्युत विभव कहलाता है। अगर आपका मैथ, Physics, Chemistry और Biology के किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचकर उसको क्रॉप करके सेंड करना है। तुरंत video solution के साथ आपको आपका आंसर मिल जाएगा। और आप class 6 to 12th NEET, IIT-JEE mains और एडवांस की भी तैयारी कर सकते हैं। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाइए और डाउटनट के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। डाउट हो तो डाउटनट करो। आप चौरासी सौ चार सौ चार सौ इस नंबर पर भी आप अपने क्वेश्चन का फोटो क्रॉप करके सेंड कर सकते हैं। वहां पर भी आपको आपके क्वेश्चन का आंसर video solution के साथ मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 है आपके, उस भौतिक राशि का नाम लिखिए जिसका मात्रक जूल प्रति कूलाम होता है, और बताना है कि जो राशि है, वह सदिश राशि है या फिर अदिश राशि है। यानी उस भौतिक राशि का नाम बताना है जिसका मात्रक क्या होता है, जूल प्रति कूलाम होता है, और वह सदिश राशि है या फिर अदिश राशि है। तो इसका आंसर लिखना आपको कि विद्युत विभव का मात्रक क्या होता है, जूल प्रति कूलाम। ओके, तो उस भौतिक राशि का नाम क्या होगा आपके, विद्युत विभव होगा, क्योंकि विद्युत विभव का जो मात्रक होता है, एसआई यूनिट होती है, वो आपकी होती है जूल प्रति कूलाम, और यह कौन सी राशि मानी जाती है, अदिश राशि मानी जाती है। ओके, ये क्वेश्चन नंबर छः आपके यहाँ पर नंबरिंग की वजह से गलती हो गई। विभव प्रवणता का मात्रक लिखिए, यानी जो विद्युत विभव है उसकी जो प्रवणता है उसका आपको मात्रक लिखना है। तो विभव प्रवणता का मात्रक क्या होगा, उसका एसआई मात्रक क्या होगा, वोल्ट प्रति मीटर, यानी वी अपॉन एम, ये आप लिख सकते हैं। विभव प्रवणता का एसआई मात्रक क्या होगा, विभव प्रवणता का एसआई मात्रक होगा आपके वोल्ट प्रति मीटर। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है आपके। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सात, समविभव पृष्ठ तथा विद्युत क्षेत्र रेखाओं के मध्य कितना कोण होता है। समविभव पृष्ठ और विद्युत क्षेत्र रेखाएं, इन दोनों के बीच कितने डिग्री का एंगल होता है? तो विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत होती हैं। विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत मानी जाती हैं, अर्थात उनके मध्य जितना कोण होगा वो कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर आठ है आपके, ये सत्रह नहीं है, क्वेश्चन नंबर आठ है। आर त्रिज्या के गोलीय चालक के केंद्र से आर अपॉन टू दूरी पर विद्युत विभव का मान ज्ञात कीजिए। आर त्रिज्या के गोलीय चालक के केंद्र से आर अपॉन टू दूरी पर विद्युत विभव का मान ज्ञात कीजिए। तो चालक गोले के भीतर विद्युत विभव क्या रहता है, नियत रहता है, और मान है वो सतह के विभव के तुल्य होता है। चालक गोले के भीतर विद्युत विभव नियत होता है और मान सतह के विभव के तुल्य होता है। अतः V बराबर के क्यू अपॉन आर, ये फार्मूला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस फार्मूले से आप न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी सॉल्व कर सकते हैं आसान तरीके से। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।